आज हम रात के बचे हुए चावल का इस्तेमाल करके मिनी पिज़्ज़ा बनाने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। तो देख रहे हैं ना ये पिज़्ज़ा, ये हमने रात के बचे हुए चावल से बनाया है और इसे खाने के बाद कोई नहीं बता सकता है कि आपने इसे रात के बचे हुए चावल से बनाए हैं। और बच्चे देखिए कितने खुश हैं खा के। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पे एक मिक्सी जार लिया है और उसमें बचे हुए रात के चावल एक कटोरी हमने इसमें ऐड किया, आधा कटोरी हमने इसमें दही ऐड किया है, साथ ही एक चम्मच नमक ऐड किया है और आधा कप पानी ऐड करके इसका हमने पेस्ट बना लिया है। तो देखिए चावल का पेस्ट जो है ना बन के रेडी हो चुका है और ये बिल्कुल स्मूथ है। तो अगर आपको यहाँ पे ज़रूरत लगे पीसते वक्त तो आप थोड़ा इसमें और पानी ऐड कर दें और बैटर इसी तरीके का होना चाहिए। उसके बाद अब हमें बैटर को दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करना है। उसके बाद हम इसमें एक कटोरी सूजी डालेंगे और सूजी जो है ना हमने जिस कटोरी से चावल डाला था उसी कटोरी से हमने एक कटोरी सूजी डाला है। साथ ही इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और हमने आधा चम्मच इसमें बेकिंग पाउडर भी ऐड कर दिया है। साथ ही हमने दो चम्मच इसमें घी ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे मैंने घी का इस्तेमाल किया है, इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। आप घी की जगह बटर या ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, पर ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद और सॉफ्टनेस आएगा। तो अब हमें यहाँ पे डो को जो है ना अच्छे से मिक्स करना है। तो आप देख रहे हैं डो गीला है, पर इसे हम 10 मिनट के लिए ऐसे ही ढक के रेस्ट देंगे। और जब तक हम डो को रेस्ट दे रहे हैं तब तक यहाँ पे जो भी सब्जियाँ इसमें डालना है वो कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं ज़्यादा सब्जियाँ इसमें नहीं डालूँगी। यहाँ पे प्याज और टमाटर और शिमला मिर्च डालने वाली हूँ। आपके पास जो भी सब्जियाँ हो या आपके बच्चे जो भी सब्जियाँ खाते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। और पिज़्ज़ा तो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है, तो आप ये हेल्दी सा पिज़्ज़ा बना सकते हैं घर पे और बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। बच्चों को क्या बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा और इसको बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी, सिर्फ पंद्रह मिनट में ये बन के रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा डो देखिए पंद्रह मिनट में सेट हो चुका है और ये सूजी जो इसमें हमने ऐड किया था ना वो फूल चुका है। अब इसका जो डो है ना बहुत ज़्यादा गीला नहीं रहा है। अगर आपको गीला लगे तो आप यहाँ पे मैदा या आटा इसमें मिक्स कर सकते हैं। तो आटा या मैदा मिक्स करने से क्या होगा ना, इसमें जो भी गीलापन होगा वो ख़त्म हो जाएगा। तो अब ना हमने इसको एक ट्रे में निकाल लिया है और इसमें थोड़ा सा हम आटा मिक्स करके और इसको थोड़ा सा अच्छे से मसल लेंगे। इससे ना ब्रेड जो है ना बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। तो अब यहाँ पे हम छोटे-छोटे मिनी पिज़्ज़ा बनाने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे सात से आठ पेड़े इसके बना लूँगी।
अब क्या करेंगे तो अब हम इस पर सूखा मैदा या आटा छिड़क लेंगे। अब इसका एक हिस्सा लेंगे और हम मैदे के ऊपर डाल के इसको फैला लेंगे अपनी हाथों से, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट है तो ये बहुत ही आसानी से अच्छे से फैल जा रहा है। अगर ऐसा आपके साथ नहीं हो रहा तो आप इसको थोड़ा सॉफ्ट कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसको बेल भी सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। तो मैं यहाँ पे Mini Pizza बना रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पे बड़े साइज़ के पिज़्ज़ा भी बना सकते हैं। तो अब हमें करना है इसकी सिकाई। तो यहाँ पे हमने तवा ले लिया है और हम तवे पे पिज़्ज़ा बेस को सेकेंगे। तो इसको ना सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ये मध्यम आंच पे हम इसको पाँच मिनट के लिए सेक देंगे। एक तरफ से हम ज़्यादा सेकेंगे और एक तरफ से कम सेकेंगे। और यहाँ पे हमारा पिज़्ज़ा बेस जो है बन के रेडी हो चुका है, बिल्कुल सॉफ्ट बना है, बहुत ही ज़बरदस्त बना है। तो यहाँ पे हमारा होममेड पिज़्ज़ा बेस बन के रेडी हो चुका है, वो भी बचे हुए चावल से। अब हमने यहाँ पे ट्रे ले लिया है और इसमें एक एक करके जो है ना पिज़्ज़ा बेस डाल देंगे। उसके बाद हम लगाएंगे यहाँ पे पिज़्ज़ा सॉस। यहाँ पे आप पिज़्ज़ा सॉस बना सकते हैं, या आपको रेसिपी जाना है पिज़्ज़ा सॉस की तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं कि पिज़्ज़ा सॉस कैसे बनता है, या नहीं तो या नहीं तो आप मार्केट वाले पिज़्ज़ा सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अभी तो मार्केट वाले पिज़्ज़ा सॉस का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद जो हमने सब्जियाँ कट करके रखी थी, इसमें थोड़ा थोड़ा करके सब्जियाँ ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे थोड़े बड़े साइज़ की सब्जियाँ कट कर दी थी, आप इसमें छोटी छोटी सब्जियाँ कट करिएगा। उसके बाद जो है ना मैंने यहाँ पे कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर हमने इसमें डाल दिया है और थोड़ा सा हमने इसके ऊपर पनीर भी डाल दिया है। ऊपर से हमने चीज़ डाला है, तो चीज़ मेरे पास थोड़ा सा ही था तो मैंने डाल दिया है। उसके बाद ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स ऊपर से डाल दिया है। अब हमने पिज़्ज़ा को करना है बेक। तो हमने पहले से ही अवन को प्री हीट कर लिया था और इसको सिर्फ 10 मिनट लगेगा बेक होने में। तो 10 मिनट हो चुका है और हमारा पिज़्ज़ा अच्छे से बेक हो चुका है। तो पिज़्ज़ा तो हमारी बन के रेडी हो चुकी है और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आया है, उन्होंने बहुत ही इंजॉय किया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी है। और साथ ही ना आपको करना क्या, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ वीडियो को शेयर भी करिएगा। तो हमारी मिनी पिज़्ज़ा रेडी हो चुकी है, आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए। Bye bye.